Hello everyone, a very warm welcome to all of you in my YouTube channel. मैं हूं प्रतिभा, आपकी फिजियोथेरेपिस्ट। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस कंडीशन के बारे में। इसमें जानेंगे कि ये कंडीशन किस वजह से होती है और इस कंडीशन से आराम पाने के लिए आप कौन-कौन सी एक्सरसाइजेस खुद से घर पर कर सकते हैं। आइए सबसे पहले समझते हैं कि ये कंडीशन क्या होती है। ये कंडीशन हमारी स्पाइन की वर्टिब्रा से जुड़ी हुई होती है। इसमें एक वर्टिब्रा एडजेसेंट लोअर वर्टिब्रा पर स्लिप हो जाती है। वर्टिब्रा आगे और पीछे दोनों तरफ से स्लिप हो सकती है। जब एक वर्टिब्रा नीचे वाली वर्टिब्रा पर आगे की तरफ स्लिप हो जाती है तो इसे एंटेरोलिस्थेसिस कहते हैं और जब वर्टिब्रा पीछे की तरफ स्लिप होती है तो इसे रेट्रोलिस्थेसिस कहते हैं। स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस की कंडीशन सबसे ज़्यादा लंबर स्पाइन को अफेक्ट करती है। मोस्टली L5-S1 पर ये दिक्कत देखने को मिलती है। इसमें L5 vertebra S1 vertebra पर स्लिप हो जाती है। इसके अलावा सेकंड मोस्ट लेवल जो होता है वो है L4-L5 vertebrae. इसके सिम्टम्स में कमर में अकड़न रहती है, दर्द रहता है। ये दर्द नीचे पैर तक भी रेंग सकता है जिसे Sciatica कहते हैं। इसके अलावा पैर में सुन्नपन की शिकायत भी पेशेंट को रह सकती है। इस कंडीशन में पेशेंट को आगे की तरफ झुकने में आराम मिलता है और जब पेशेंट पीछे की तरफ झुकता है तो दर्द बढ़ जाता है। इसी वजह से पेशेंट की टेंडेंसी होती है कि वो आगे की तरफ झुककर चलने लगता है। क्लासिफिकेशन के हिसाब से देखें तो स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस के 5 ग्रेड्स होते हैं और इसके इनिशियल ग्रेड 1 और ग्रेड 2 को आप एक्सरसाइजेस के ज़रिए ठीक भी कर सकते हैं। यानी अगर स्लीपेज 50% से कम है तो आप इस कंडीशन को एक्सरसाइजेस से ही ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ प्रिकॉशंस का ध्यान रखना है और साथ में एक्सरसाइजेस करनी है। आइए सबसे पहले समझते हैं कि आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़ है कि हैवी लिफ्टिंग बिल्कुल ना करें, भारी वज़न बिल्कुल ना उठाएं। अगर गलत टेक्निक के साथ आप कोई भारी वज़न उठा लेते हैं तो ये कंडीशन और ज़्यादा बढ़ सकती है, इसलिए इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। इसके अलावा बेंडिंग और ट्विस्टिंग मूवमेंट आप कमर पर बिल्कुल ना करें, इससे फर्दर इंजरी हो सकती है और भी ज़्यादा दर्द बढ़ सकता है, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान ज़रूर रखें। इसके अलावा हाई इम्पैक्ट एक्टिविटीज़ जैसे रनिंग करना, बास्केटबॉल खेलना, फुटबॉल खेलना जैसे गेम खेलने से आप बचें जब तक कि कंडीशन आपकी ठीक नहीं होती है।
तो ये हैं वो बातें जिन्हें आपको फॉलो करना है। अब जानते हैं एक्सरसाइजेस के बारे में। तो सबसे बेसिक चीज़ जो आपको समझनी है कि इसमें आपको फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस करनी है, यानी कमर को फोल्ड करने वाली एक्सरसाइजेस करनी है, क्योंकि कमर को आगे की तरफ फोल्ड करने वाली एक्सरसाइजेस से हमारी स्लिप्ड वर्टिब्रा वापस से अपनी नॉर्मल पोजीशन यानी पीछे की तरफ आएगी। आप फोटो में भी देखिए कि ऊपर वाली वर्टिब्रा आगे की तरफ निकली हुई है, तो इसमें जब फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस करेंगे तो ये वर्टिब्रा धीरे-धीरे पीछे की तरफ आने लगेगी। इस कंडीशन में कभी भी आपको पेट के बल उल्टा लेटकर एक्सरसाइजेस नहीं करनी है, इससे आपको स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस की ग्रेड बढ़ सकती है। अब आपको कौन-कौन सी एक्सरसाइजेस करनी है वो जानिए।
सबसे पहली है single knee to chest exercise. इसमें आपको सिंगल लेग को इस तरह से मोड़कर चेस्ट की तरफ लेकर जाना है। ऐसा करने से पेट की मसल्स दबेंगी और वर्टिब्रा पीछे की तरफ जाना शुरू होंगी। इसे आप दोनों लेग्स के लिए 10-10 बार रिपीट करें। सिंगल लेग करने के बाद अब आपको दोनों लेग्स को मोड़कर इस एक्सरसाइज को करना है। इसे भी आप 10 बार रिपीट कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज को डिस्क बल्ज वाले, डिस्क प्रोलैप्स वाले पेशेंट बिल्कुल ना करें। इसे सिर्फ स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस वाले पेशेंट ही करें। सेकेंड एक्सरसाइज है पार्शियल कर्ल। इसमें आपको अपर बॉडी को ऊपर की ओर उठाना है। ऊपर आने पर आप 10 सेकेंड्स तक रोकने की कोशिश करिए और फिर वापस नीचे आ जाइए। इसे भी आप 10 बार रिपीट करिए। तीसरी एक्सरसाइज है डेड बग एक्सरसाइज। इसमें आपको अपने दोनों लेग्स को हिप और नी एंगल पर 90 डिग्री तक मोड़ना है और हाथों को भी सीधा करके ऊपर उठाना है। इस पोजीशन को 10 से 15 सेकंड्स तक होल्ड करने की कोशिश करिए और फिर रिलैक्स हो जाइए। इसे भी आप 10 बार दोहराइए। नेक्स्ट एक्सरसाइज इसी एक्सरसाइज का प्रोग्रेशन है। सेम पोजीशन में आपको लेटना है। इसमें आपको बारी-बारी से अपोजिट लेग और हैंड को इस तरीके से सीधा करना है। ये एक्सरसाइज करने से आपकी कमर की जो कोर मसल्स हैं, जो स्पाइन को अपनी नॉर्मल अलाइनमेंट में बनाकर रखने में हेल्प करती हैं, वो स्ट्रांग होगी, उनमें ताकत आएगी। तो ये एक्सरसाइज भी आपको हेल्प कर सकती है आपके स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस कंडीशन को ठीक करने में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप अपनी बॉडी से रिलेटेड फिजियोथेरेपी की कोई और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में आप जा सकते हैं। वहां आप अपने जॉइंट के हिसाब से, ऑर्थो और न्यूरो कंडीशन के हिसाब से अपने रिक्वायर्ड वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर एक वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता भी सकते हैं। Thank you.